नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो हम रिव्यू करने जा रहे हैं ऐसो Zenbook 14 OLED लाप्टॉप को और दोस्तों आज का वीडियो कम्प्लीट रिव्यू करने वाले हम इस लाप्टॉप बिकॉस बहुत जादा डिमांडेट था यह लाप्टॉप हमने शॉट अप्लोड गया था बहुत से लोगों रिक्वेस्ट किया था तो दोस्तों हम इसको कम्प्लीट रिव्यू करने वाले हैं और इस लाप्टॉप की एक जो खास बात है वो यह है कि यह 13 जनरेशन इंटल प्रोसेसर के साथ में आता है करेंटली जो हमारे पास में मॉडल अवेलिबल है यह कोर सब्सक्राइब है तो मतलब कि अगर यह शौक प्रूफ है और डस्प्रूफ है सभी चीजों से यह मतलब बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्ड कॉलिटी बनाएं कम्प्लीट मेटल डिजाइन है जो कि बहुत ही अच्छा और प्रेमियम लगता है तो दोस्तों डिजाइन के यहां पर डिनोट करते हैं कि यह शन्बूक लाप टॉप है तो दोस्तों इसलिए बहुत अच्छा लगता है बैक साइड में अगर हम देखे तो क्लीन फिनेश कुछ भी जादा यहां वेंट से बहुत ही अच्छा लगता है और जो हिंसाइड है वह भी काफी अच्छा है का 3.5 mm का जैक है फिर दो थंडर बोल 4 पोर्ट मिल जाता है जो कि डिस्प्ले एंड साथ में पावर डिलिवरी के लिए यूज करते हैं मतलब कि आप किसी भी पोर्ट में करके लाप्टाप को चार्ज कर सकते हैं और किसी भी दोनों में से कोई भी पोर्ट को यूज भी कर सकत है तो लेफ्ट हैंड साथ में ज्यादा पोर्ट नहीं सिर्फ एक पोर्ट दिया गया सारे पोर्ट मेजर ली ऑन्टु दी राइट हैंड साइड बिल्ड किये गए तो बहुत अच्छा दोस्तों यहां पर क्लीन फिनिश क्लीन डिजाइन है बिल्ड कॉलिटी काफी अच्छ के साथ में आता है मतलब कि अब इसको completely 180 डिग्री तक ओपन अप कर सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा है हिंच कॉलिटी भी जो है बहुत ही अच्छी बनाई गई यहां पर हिंच कॉलिटी बहुत अच्छा है और अगर हम बात करें डिस्प्ले में अब सबसे पहले मैं डिस अब इसको दिस्प्ले दोस्तों यह 2.8 के resolution का डिस्प्ले है साथ में 90 हर्ट के frequency के साथ में 90 हर्ट का frequency बहुत ही अच्छा डिस्प्ले बहुत ही क्रिस्प्ले और दोस्तों एक चीज जो इस डिस्प्ले के बारे में बहुत जादा अच्छी है वो यह है कि यह Pantone Validated भी है जी हां दोस्तों जिसका आप लेबल यहां पे देख सकते हैं यह Pantone Validated Display अब Pantone Validated Display का मेनिंग होता है कि जो भी कलर आपको इसके उपर दिखाई देगा अगर आप specially graphic designer है या फिर अगर आप designs पे काम करते हैं तो उनके लिए चीज बहुत important हो because क्या होता है कई बार हम काम करते हैं कोई project पे वहां पे हमने कुछ design बना जहां पे color हमको कुछ अच्छा मतलब हमने choose किया है लेकिन जब हम print करते हैं तो वहां पे जो printing में जो color आता हो कुछ अलग हो जाता है तो Pantone Validated जो display होता है उसमें जो भी color आपको दिख रहा है और अ accuracy के बाले में अगर मैं बात करूँ तो DCI P300 परसें color gamut के साथ में आता है और Pantone Validated होने के हुझा से इसमें quality of the colors आपको देखने के लिए इसलिए जो display है बहुत जादा अच्छा है मुझे तो बहुत जादा पसंद आया अब उसके बात में कुछ और भी चीज़े इसमें अगर मैं बात करूँ तो यहां पर जो keyboard quality है जो यहां पर जो भी चैसी बनाएगे यह बहुत ही रिजिट है बहुत ही strong chassis बनाएगे कोई भी kind का flex नहीं यहां पर कोई भी kind का flex आपको देखने के लिए नहीं मिलता है और एक जो चीज़ बहुत अच्छी है वह यह है कि इसके जो यह trackpad है trackpad में हमको यहां पर अगर हम चाहें तो हम number pads को भी यहां पर enable on off कर सकते हैं तो वह बहुत इंट्रेस्टिंग बहुत ही अच्छा लगता है यहां पर कि अगर आपको number pad की ज़रूरत है because यहां पर keyboard भी तो कोई भी number pad नहीं दिये गए लेकिन अगर आप चाहें तो आप इसके उबर turn on and turn off कर सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छी चीज़ है अब चलिए दोस्तों performance के बारे हम बात करते हैं इस laptop को performance कैसा है और over in all यहां पर क्या configuration मिलता है तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ अगर मैं यहां पर बात करूं कि processor के बारे में तो processor कमाल का processor दिय efficiency के लिए तो दोस्तों performance के लिए उसमें अगर हम threads के बारे में बारे में या फिर अगर हम बात करें सिने बेंच कोर्स के बारे में तो इसका बहुत ही कमाल का मल्टी कोर में 10,000 प्लस का Geekbench score मिलता है वहीं पे अगर हम Cinebench score में भी बात करें तो Cinebench Multicore जो वह 8,200 के आसपास आता है और single core में भी performance incredible है single core में 2522 का Geekbench single core score है अगर हम Cinebench में बात करें तो Cinebench में 1593 का score मिलता है तो दोसो बहुत ही कमाल के scores है इसके performance wise अगर हम देखें और दोसो अगर मैं compare करूँ इसका performance को तो अगर मैं compare करता हूँ इसको 6800H processor जो की Ryzen 7 का 6000 series का one of the top notch processor 6800H से अगर मैं compare करूँ तो equivalent performance हम कह सकते हैं इसके processor के लिए तो दोसो कमाल का processor है कोई भी kind का यहाँ पर processing power में कोई भी कमी नहीं रखी गई तो processor बहुत ही जादा यहाँ पर अच्छा इन इंटेंसिव दिया गया प्रोसेसिंग पार बहुत जादा अच्छा उसी के साथ में आपको इंटल इवो सर्टिफिकेशन में मिलता है मतलब कि बहुत साथ स्टांडर्स पर टेस्ट आउट किया गया और चार्जिंग वगरा भी इसमें आप कह सकते हैं बहुत ज्यादा फास्ट हो जाता है तो इसल पर बहुत जाता है जो कि डेडिकेटेट नहीं इंटीग्रेटेटेट है प्रोसेसर के साथ में लेकिन फिर भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा आपको प्रोइड करता है अगर हम गीक बेंच जीप्यू बेंच्मार्क के बारे हम बात करें तो इसके पर फिफ्टीन थाउज जो कि बहुत जादा अच्छा अगर आप यहां पर कोई भी ग्राफिक रिलेटेट भी टास्क करना चाहते हैं मतलब कि अगर आप फोटोशॉप करना चाहते हैं या फिर इनफाक्ट डिजाइनर्स के लिए बहुत बार पूछा है एक कौन सा लाप्टव अच्छा होता तो काड के लिए बहुत जादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर सकता है दो दोस्तों यहां पर प्रोसेसर ओर इनफाल कम्प्लीटली बहुत जादा अच्छा दिया गया उसके साथ में अगर हम राम के बारें बात करें तो राम भी कमाल का है 16GB का राम मिलता है LPDDR5 RAM है जो कि 4800 MHz पर काम करते हैं तो LPDDR5 RAM होने को जैसे यहां पर जो RAM की Efficiency है वो बहुत जादा अच्छी आपको मिलती है यहां पर कोई भी issues देखने के नहीं मिलते हैं हाला कि इसके अंदर आप राम को अपग्रेड नहीं कर सकते हैं किसी भी वे से और साथ में दोस्तो Laptop जो है बहुत जादा अच्छा performance के साथ में आता है connectivity के बारे में भी अगर हम बात करें तो यहां पर Wi-Fi 6E आपको technology मिल जाता है साथ में Bluetooth 5.2 मिल जाता है तो दोस्तों over in all इस Laptop में connectivity बाकी सारी चीज़ों बारे में अगर हम बात करें तो सब कुछ काफी अच्छा दिया इसको connect कर सकते हैं तो दोस्तों over in all इस लिए यह जो Laptop है ना one of the really power pack performance के साथ में आता है अब दोस्तों इसमें और भी बात करते हैं इसमें आपको अगर हम चार्जिंग के बारे में बात करें चार्जिंग में आपको मिल जाता है एक यहां पर 65 watts का एक चार्जर मिलता है औ जो 65 watts का यहां पर आपको चार्जर मिलता है इसकी मदद से आप इसको बहुत ही जल्दी चार्ज कर सकते हैं फास्ट चार्जिंग आपको मिल सकता है और battery performance के बारे में अगर मैं बात करूं तो battery performance यहां पर easily 5-6 hours यह चल जाता है हमने इसको use किया बहुत intensive task के लिए तो easily यहा आप दाता हूं कल जब मैं इसको test करने से पहले मैं इसके ऊबर थोड़ा काम करा था तो मैंने almost उस टाइम पर मेरा battery जो था 20% के आसपास था लेकिन फिर भी around इसने मुझे 30-40 minutes का battery backup दिया था तो जो की बहुत यह अच्छी बात है अब दोस्तों साथ में अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको क्या क्या चीजे मिल जाती है तो इसके अंदर आपको Microsoft Office प्रिंस्टॉल मिल जाता है और एक चीज जो मैं भूली का बताना आपको वो यह है कि इस laptop में आपको जो display मिलता है यह touch display है जी हां दोस्तों यह completely touch display के साथ में आता है मतलब कि अगर आप इस करना चाहते है as in touch display तो उसके लिए भी आप इसको यूज़ करें तो touch screen के साथ में लाप्टॉप जिसकी वज़े से लाप्टॉप ना one of the really marvelous wonders बन जाता है तो over in all price point perspective से भी अगर हम देखे तो laptop में कोई ऐसी कमी नहीं रखी गई है अब मैं बात करा था कि किसके लिए बना त perspective से एक laptop लेना तो आप इसको ले सकते हैं बिल्कुल भी यहां पर कोई भी डाउट ने किस laptop में कोई भी कमी मिलेगी Photoshop को अगर आपको यूज़ करना फिग्मा यूज़ करना या फिर कोई भी आनदे software को यूज़ करना बहुत ही अच्छी तरीके से चल जाता है in fact अगर आप video rating भी आप कर सकते हैं अगर आप After Effects वगरा यूज़ करना तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं थोड़ा सा रेंटरिंग में टाइम ज़रूर लगेगा चाहते हैं अगर आप Mac के साथ में आज जाना चाहते है प्राइजिंग 1,30,000 के ने रहे तो आप इस लाप् condition जा सकते हैं 14 निंच का है लापटॉफ काफी श्लिब यैट वेक्टि ऑसका इन आपकर पर्फॉर्मेंस रीली रीली अमेजिंग पर्फॉर्मेंस आपको प्रॉइड करता है आप कहीं भी इसको बहुत ही अराम से लेके जा सकते कोई भी काम करने के लिए तो दोस्तों सभी यूजर के लिए एक लापटोप काफी अच्छा है और इनकेस कोई और डाउट रहे गया आपको कोई कोई कंफूजिन इस लापटोप के बारे में तो आप को कमेंट करें पूर सकते हम आपको सारे चीजों को इसमें डाउट क्लियर कर देंगे और अगर आपको लापटोप पर्शेस करना तो लिंक आपको नीचे दिस्क्रिप्शन पर मिल जाए एवेलिबल और य झाल झाल